नमस्कार, मैं रविशंकर, न्यूज़ क्लिक के इस वीडियो में आपका स्वागत है। कहते हैं कि रिकॉर्ड्स बनते ही टूटने के लिए हैं, मगर इन रिकॉर्ड्स को टूटने में कितना वक्त लगता है, किस खिलाड़ी या टीम के पास कौन सा रिकॉर्ड कितने वक्त तक रहता है, ये महत्वपूर्ण है। जैसे इन दिनों Cricket World Cup खेला जा रहा है और यहाँ भी हर मैच एक नया कीर्तिमान लिख रहा है। हर मैच में कई रिकॉर्ड टूट रहे हैं और कई बन रहे हैं। ऐसे में हम वनडे world cup क्रिकेट इतिहास के कुछ खास रिकॉर्ड्स को आपके साथ साझा करेंगे। सबसे पहले बात गेंदबाजी की। क्रिकेट जगत में कुछ ऐसे खिलाड़ी भी हुए हैं जिन्होंने अपने क्षेत्र में अपना नाम अलग से दर्ज करवाया है, क्योंकि वो वक्त वक्त पर अपनी टीम के लिए बेहतरीन परफॉर्मेंस देते रहे हैं। ऐसे ही खिलाड़ी हुए हैं ऑस्ट्रेलिया के glenn mcgrath, जिनके नाम वनडे world cup इतिहास के सबसे ज़्यादा इकहत्तर विकेट दर्ज हैं। सिर्फ विकेट ही नहीं, इन्हीं के नाम world cup इतिहास में सबसे बेस्ट बॉलिंग फिगर भी हैं। मैकग्राथ एक मैच में महज पंद्रह रन देकर सात विकेट अपने नाम कर चुके हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, मैकग्राथ ही वो खिलाड़ी हैं जिन्होंने world cup इतिहास में सबसे ज्यादा बयालीस मेडन ओवर फेंके हैं। वैसे तो विकेट के मामले में इनके पीछे श्रीलंका के खतरनाक गेंदबाज रहे मुथैया मुरलीधरन हैं, जिन्होंने अड़सठ विकेट लिए हैं, मगर वो रिटायर हो चुके हैं। ऐसे में ऑस्ट्रेलिया के ही मिचेल स्टार्क हैं जो मैकग्राथ का रिकॉर्ड तोड़ सकते हैं, क्योंकि वो अभी ऑस्ट्रेलिया के लिए खेल रहे हैं और 20 अक्टूबर को पाकिस्तान के साथ हुए मुकाबले तक 55 विकेट भी ले चुके हैं। इसके अलावा मौजूदा वक्त में खेल रहे न्यूजीलैंड के ट्रेंट बोल्ट चौवालीस विकेट, बांग्लादेश के शाकिब अल हसन उनतालीस विकेट, इंडिया के मोहम्मद शमी इकतीस विकेट के साथ रिकॉर्ड्स की इस लिस्ट में बने हुए हैं। आपको बता दें कि 2023 world cup में भी ये खिलाड़ी खेल रहे हैं, तो टूर्नामेंट खत्म होने तक इनके रिकॉर्ड्स में बदलाव होने भी तय हैं। अब बात करते हैं बल्लेबाजी की। जब बात क्रिकेट में बल्लेबाजी को लेकर किसी भी रिकॉर्ड्स की आती है, तब सबसे पहले जो नाम जहन में आता है वो है sachin tendulkar का, जिन्होंने वनडे world cup क्रिकेट के इतिहास में सबसे ज्यादा बाईस सौ अठहत्तर रन बनाए हैं। इतने रन बनाने के लिए सचिन ने चौवालीस पारियां खेली हैं। सचिन के बाद दूसरे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया के रिकी पोंटिंग हैं, जिनके नाम बयालीस पारियों में सत्रह सौ तैंतालीस रन हैं। तीसरे नंबर पर श्रीलंका के कुमार संगकारा हैं, जिनके नाम 35 पारियों में 1532 रन हैं। आपको बता दें कि इन रिकॉर्ड्स को तोड़ने की रेस में सबसे आगे virat kohli हैं, जो फिलहाल 1200 से ज्यादा रन बना चुके हैं। फिर उनके ही पीछे टीम इंडिया के कैप्टन rohit sharma हैं और वो भी 1200 से ज्यादा रन बना चुके हैं। यानी कोई बड़ी बात नहीं कि world cup 2023 में ही ये दोनों खिलाड़ी इन रिकॉर्ड्स को अपने नाम कर लें। इन दोनों के अलावा इस लिस्ट में बांग्लादेश के शाकिब अल हसन भी हैं, जो world cup 2023 खेल रहे हैं। ये भी 1200 से ज्यादा रन बना चुके हैं। अब बात एक मैच में सर्वाधिक स्कोर की। world cup था 2015 का, तारीख थी 21, मौका था वेस्टइंडीज और न्यूजीलैंड के बीच क्वार्टर फाइनल का। न्यूजीलैंड के कप्तान ब्रेंडन मैकुलम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। बल्लेबाजी के लिए मार्टिन गप्टिल उतरे, लेकिन शुरुआत में ही लड़खड़ा गए और चार रन के निजी स्कोर पर उनका कैच छूट गया। इस लाइफलाइन के बाद उन्होंने कोई मौका नहीं दिया। पहले आराम से अर्धशतक कर लिया, फिर शतक मारा और फिर तूफानी अंदाज में 200 का आंकड़ा पार कर लिया। गप्टिल यही नहीं रुके, उन्होंने सैंतीस रन और जोड़े, यानी कुल मिलाकर मार्टिन गप्टिल ने एक गेंदों में 24 चौके और 11 छक्के मारे और दो सौ सैंतीस रन बना डाले। यह विश्व कप 2023 से पहले तक तो सर्वाधिक स्कोर ही है। गप्टिल के बाद दूसरे नंबर पर वेस्टइंडीज के chris gayle हैं, जिन्होंने 215 रन मारे थे। तीसरे नंबर पर 188 रन के साथ साउथ अफ्रीका के गैरी क्रिस्टन हैं। तो चौथे नंबर पर भारत के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली का नाम है, जिन्होंने एक मैच में एक सौ तिरासी रन की पारी खेली थी। फिलहाल विश्व कप 2023 में जिस तरह से ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की जा रही है, ऐसे में लगता है कि कोई नया रिकॉर्ड बनने वाला है। अब सबसे ज्यादा और सबसे तेज शतक और अर्धशतक की। world cup 2023 शुरू होने से पहले इस टूर्नामेंट के इतिहास में सबसे ज्यादा शतक लगाने का रिकॉर्ड sachin tendulkar के पास था, जिन्होंने छह शतक मारे थे। मगर इस world cup में इंडिया के कैप्टन rohit sharma ने इस रिकॉर्ड को तोड़ते हुए सात शतक पूरे कर लिए। वो इस टूर्नामेंट में अभी और शतक लगा सकते हैं, यानी उनके शतकों की संख्या बढ़ सकती है। रोहित और सचिन के बाद ऑस्ट्रेलिया के रिकी पोंटिंग और श्रीलंका के कुमार संगकारा पांच-पांच शतक लगा चुके हैं। आपको बता दें कि शतकों के रिकॉर्ड की लिस्ट में ऑस्ट्रेलिया के डेविड वार्नर भी पीछे नहीं हैं और वो अभी भी खेल रहे हैं, यानी वार्नर भी इस world cup में अपने शतकों की संख्या में इजाफा कर सकते हैं। अभी यहीं पर अगर बात करें कि world cup इतिहास में सबसे तेज शतक किसने लगाया है, तो नाम आता है साउथ अफ्रीका के एडन मार्करम का। इसी world cup में वो 7 अक्टूबर को श्रीलंका के खिलाफ हुए मैच में उनचास गेंदों पर 100 रन बना चुके हैं। मार्करम के बाद आयरलैंड के केविन ओब्रायन 50 गेंदों पर शतक लगा चुके हैं। ग्लेन मैक्सवेल भी इक्यावन गेंदों पर शतक लगाकर अपना नाम इस लिस्ट में दर्ज करवा चुके हैं। ये आंकड़े कभी भी बदल सकते हैं क्योंकि मैक्सवेल और मार्करम फिलहाल खेल रहे हैं। शतकों के साथ अगर सबसे ज्यादा अर्धशतकों की बात करें तो ये कीर्तिमान भी sachin tendulkar के नाम ही दर्ज है। world cup इतिहास में वो 15 अर्धशतक मार चुके हैं, जिनके पीछे सिर्फ बांग्लादेश के शाकिब अल हसन हैं, जो 10 अर्धशतक पूरे कर चुके हैं और इस टूर्नामेंट में अपने नंबर बढ़ा सकते हैं। इसके बाद साउथ अफ्रीका के जैक कैलिस 32 मैच में 9 अर्धशतक, इंग्लैंड के ग्राहम गूच 21 मैच में आठ अर्धशतक के साथ इस लिस्ट में शामिल हैं। अब बात सबसे ज्यादा छक्के और चौकों की। क्रिकेट इतिहास में या मौजूदा वक्त में कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जिनकी पारी हमेशा धुआंधार रहती है, जैसे वेस्टइंडीज के chris gayle या साउथ अफ्रीका के एबी डिविलियर्स हैं। ये खिलाड़ी हमेशा बड़े शॉट्स लगाने पर विश्वास रखते हैं। यही कारण है कि world cup 2023 शुरू होने से पहले सबसे ज्यादा सिक्स chris gayle के नाम थे। उन्होंने विश्व कप की 34 पारियों में उनचास छक्के जड़े थे। तो दूसरे नंबर पर एबी डिविलियर्स थे, जिनके नाम 22 पारियों में सैंतीस छक्के दर्ज हैं। हालांकि अब भारत के rohit sharma सबसे आगे निकल चुके हैं। वहीं चौकों की बात करें तो अब भी सबसे ज्यादा sachin tendulkar के नाम पर ही हैं। सचिन ने अपनी 44 पारियों में 241 चौके जड़े हैं, जबकि दूसरे नंबर पर कुमार संगकारा हैं, जिनके नाम 35 पारियों में एक सौ सैंतालीस चौके हैं। फिलहाल मौजूदा वक्त में खेल रहे rohit sharma और virat kohli जैसे बल्लेबाज इस लिस्ट में हैं, लेकिन sachin tendulkar के इस रिकॉर्ड से कोसों दूर हैं। इसके बाद बात वनडे world cup में सबसे बड़ी जीत की। विकेट के लिहाज से सबसे बड़ी जीत का रिकॉर्ड फिलहाल भारत के पास ही है। तब भारत 10 विकेट से मुकाबला जीता था। ये वक्त था 1975 में हुए विश्व कप का। भारत का मुकाबला ईस्ट अफ्रीका के साथ था। तब मैच 60-60 ओवर के हुआ करते थे। इस मैच में भारत की ओर से सुनील गावस्कर ने नाबाद पैंसठ रन की पारी खेली थी। इस दौरान उन्होंने 9 चौके भी लगाए थे। वहीं अगर रनों के लिहाज से देखें तो सबसे बड़ी जीत का रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया के पास है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने अफगानिस्तान को 275 रनों से हरा दिया था। यह मैच साल 2015 के विश्व कप में 4 मार्च को खेला गया था। इस मैच में पहले बल्लेबाजी करते हुए ऑस्ट्रेलिया ने 6 विकेट के नुकसान पर 417 रन बनाए थे। इससे पहले भारत भी 2007 के world cup में बरमुडा को दो सौ सत्तावन रनों से हरा चुका है। वहीं अगर सबसे बड़े रन चेस की बात करें तो मौजूदा 2023 के world cup में पाकिस्तान ने श्रीलंका के खिलाफ किया है, जो 245 रनों का था। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। न्यूज़ क्लिक की world cup क्रिकेट सीरीज के अगले वीडियो में कुछ और दिलचस्प किस्से आपके सामने रखेंगे। शुक्रिया।